कि उनकी लड़ाई ये नहीं थी कि चलो एक दिन प्रधान मंत्री बनेगा हिंदुस्तान का आज हम ये सोचते हैं मोधी को निकालके मैं प्रधान मंत्री बनूँगा अरे पहले तो उसको निकालो फिर प्रधान मंत्री की कुर्शी की सोचो हम पहले ही प्रधान मंत्री बनूँगा हालत ये है उस खून को याद कीजिए जो वहाँ उस जमीन पर पड़ा हुआ है वो हिंदुस्तानी का खून था उस वाद धरम नहीं था आज हम धरम पे बटे जा रहे हैं कि कौन भगवान राम के साथ है और कौन अल्लह के साथ है मैं इन हिंदूं से पूछना चाहता हूँ राम सिर्फ तुमारा राम है तुमारी पुस्तकों में लिखा है कि भगवान राम विश्व के भगवान है तो अगर वो विश्व का भगवान है तो वो सब का भगवान है वो अंग्रेजू का भी है रूस्यू का भी है उनका भी है जो मानने वाली नहीं हम मुसल्मान अल्ला को कभी यह नहीं कहते हैं कि वो रब-ल-मुसल्मीन है कि वो सिर्फ मुसल्मानों का रब है हम कहते हैं वो अल्ला है काइनातु का रब है आलम का रब है कोई माने या ना माने मगर इसमें हम लड़ाई नहीं करते हम हिंदू से यह नहीं कहते है तुम यह नहीं कर सकते है तुम वो नहीं कर सकते है यहां नहीं जा सकते है यह हम मुसल्मानों को कहते हैं तुमने अगर भारत में रहना है तो हमारे बातों पे चल के रहना है कि तुमारे बाप का है यह भारत ये तो हर हिंदुस्तानी का बारत है जिसने मरना यहाँ है और जिसने दफन होना यहाँ है उसके जलाके का बात भी उसकी जो खाक है वो इस जमीन में मिल जाएगी मगर ये वो नहीं कहते हैं ये कहते हैं नहीं मेरा रास्ता है और कोई रास्ता नहीं अब आपने दिखाना है और इस मुल्ग ने दिखाना है कि क्या वो रास्ता चाहिए हमें या वो रास्ता चाहिए जिसमें हर इंदुस्तानी किसी भी धरम का हो किसी भी जात का हो कोई भी जवान हो वो जिन्दा चल सकता है और अमन से चल सकता है और इजट से चल सकता है हमें अपने जगरे भूल जाने है अगर हम अपने जगरे नहीं भूलेंगे मैं निरू से कहता हूं तो फिर कभी भी हम इनको निकाल ली सकेंगे पहरा गज़ुक ambassador हमने उठाना है कि अगर हमने देश को बचाना है पहले अपने आपको कुर्बान करना है इस देश के लिए हमने कुर्बान करना है कुर्सी के लिए कुर्बान नहीं करना कुर्सी देश देगा और देशी कुर्सी देने वाला है और देशी कुर्सी से हटाने वाला है आज हम पे तलवार लगी हुई है हर ज़गा जूट बोला जाता है अरी मेरी रियासत का हाल देखो जहां कहते हैं हमारा सनकल्ब है कि हर जगा विजली होगी हर जगा तार होगी मैं इनसे पूछता हूँ आपका सनकल्ब तो बड़ा अच्छा है आएे देखें मेरी रियासत में सिरी नगर में बिजली है या नहीं गाओं की तो बात ही नहीं आईए देखें आज सत्तर साल के बाद भी बाट पाई जी ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया वतन को जोड़ने का सरकें कश्मीर से कन्या कुमारी तक महराश्चे से बंगाल तक पूरी ऐसी सरकें होंगे जो योरप में नहीं हो सकती आईए मेरी रियास्त में देख लिए तीस किलो मिटर तीस मील बानी हाल से राम बन तक आज तक उसको ठीक नहीं कर सके आज तक ठीक नहीं कर सके और हमारे लोग दर्बदर रास्तों पर पड़े हुए हमारी माएं बैने हमारा खाने का सामान तेल याने हाल देखिए कि सतर साल के बाद हिंदुस्तान की आजादी मैं हमारे हाँ दस लीटर डीजल मिलता है और तीन लीटर पेट्रोल मिलता है अरे मोधी जी कभी तो सच बोलिए कि हमारा हाल क्या है अरे कुद्रत से डरो कभी तुम्हारा भी हशर ये न हो जाए कि तुम सारे चिवों को लेकर उसी दर्या में डूब जाओगे भाई लोगो पहले अपना इमान सही करो अपने भगवान को पहचानने की कोशिश करो कोई धर्म बुरा नहीं है इनसान बुरा है धर्म बुरा नहीं और अगर तुम अपने धर्म को समझते हो तो याद रखना हमारे धरम में भी लिखा है कि देखो तुमारा धरम तुमारा अल्ला है तुम मानते हो तुम दूसरे ये खुदा के बारे में कुछ मत कहो लकुम दीन उकुम वल्यदीन तुम उसे खलाब अगर कुछ कहोगे तो क्या तुम बरदाश करोगे अगर ये तुमारे खुदा के बारे में कुछ कहेंगे ये है हमारा इमान मेरा इमान है कि हिंदू इतना ही मेरा भाई है जितना मुसल्मान है या सिख है या इसाई है मैं उस घर में पला हूँ जिसमें था नारा हिंदू, मुस्रिम, सिक इतिहाद यानि सब बराबर है कोई फरक नहीं है आज हम लोग को बंटा जा रहा है इसलिए आप से और इन लीडरों से अपील करता हूँ, सब लीडरों से कि अगर देश बचाना है तो हमें अपने आपको कुर्बान करके इस देश को बचाना है और इस मोदी सरकार को हटाना है कि ये कभी वापस नाए ये देश ऐसे उठेगा कि कभी आपने देखा नहीं होगा और मरने से पहले मैं जरूर वो देश देखूंगा जिसे मैं कहूंगा गांदी, तेरा देश बन गया शेख अब्दुल्ला तेरा देश बन गया नहरू तेरा देश बन गया आजाद तेरा देश बन गया और जिनों ने कुर्वानिया दी हैं जो काले पानी में मर गए जलियावला बाग में मर गए उनसे भी जाके कहूंगा तुम इस देश के लिए सो गए मगर आज वो देश तुमारी महरवानी से जिन्दा है जेहिन जेहिन दुस्तान मेरे साथ जरा जोर का नारा दी जेहिन अरे हाथ उठाके क्या मर गए हो हाथ उठाके जेहिन जेहिन जेहिन